नमस्ते, उस्कूल कॉलेज खोलने को लेकर बहुत छिछा लेदर हो रहा है कोई राज्य सहमती दिखा रहा है तो कोई नहीं दिखा रहा है कहीं उस्कूल खुल रहा है तो कहीं नहीं खुल रहा है आईए हम इसी बात को समझते हैं कि कहां उस्कूल खुल रहा है किस राजी में स्कूल खुल रहा है तथा किस राजी में स्कूल नहीं खुल रहा है तो आप लोग वीडियो ध्यांस देखिएगा आप लोग समझ जाएंगे कि आपके राजी में स्कूल खुल रहा है अथवा नहीं खुल रहा है आईए बात करते हैं दिल्ली की तो दिल्ली मे कोबिड-19 की सिती को देखते हुए उस्कूल कॉलेज खुलने की बहुत कम ही संभावना है संभावता 5 अक्टूबर तक वहां उस्कूल कॉलेज बंद रहेंगे हाला कि कक्षा 9 से 12 तक के विद्यार्थी उस्कूल जाकर सिच्चकों से सलाह ले सकते हैं और इसकी भी संभावना बहुत ही कम है बात करते हैं केरल की तो केरल में 21 सितंबर से स्कूल कॉलेज नहीं खुलने वाले हैं और कच्छा 9 से 12 तक के विद्यार्थी सिच्छकों से जाकर सला भी नहीं ले सकते हैं बात करते हैं मध्य पर्देश की तो मध्य पर्देश में 21 सितंबर से स्कूल कॉलेज नहीं खुलने वाले हैं और हाला कि कच्छा 9 से 12 तक के विद्यार्थी स्कूलों में जाकर सिच्छकों से राय ले सकते हैं और इसके लिए उनके माताग पिता की सहमती भहुत ही आवस्यक है यह बात करते हैं आंधर प्रदेश की तो आंधर प्रदेश में सरकार ने यहां कहा है कि 21 तारिक से उस्कूल कॉलेज खुलेंगे परंतु 50 प्रदेश स्टाप के साथ विहार की बात करते हैं बिहार में 30 सितंबर तक उस्कूल कॉलेज बंद रहेंगे हाला कि कक्षा 9 से 12 के विद्यार्थी स्कूलों में जाकर सिक्षकों से सलाह ले सकते हैं और इसकी भी आसा भहुत ही कम है आईए बात करते हैं जारखंड की तो जारखंड में 21 सितंबर से स्कूल कॉलेज नहीं खुलने वाले हैं और कक्षा 9 से 12 के विद्यार्थी स्कूल जाकर सिक्षों से सलाह ले सकते हैं कोरोना की समिक्षा को देखते हुए उनकी समिक्षा करने के पश्चात ही उसकूल खुलने की अनुमती दी जाएगी बात करते हैं गुजरात की तो गुजरात में भी उसकूल कॉलेज अभी नहीं खुलने वाले हैं उत्तराखंड में भी उसकूल कॉलेज नहीं खुलने वा देखते हुए हम लोग अभी उस्कूल कॉलेज खुलने के कगार पर नहीं है, अर्थात उस्कूल कॉलेज खुलने की बहुत ही कम समहोना है, हाला कि वहां के मुख मंतरी, स्रीयोगी आदितनात की बयान आना अभी बाकी है, तो जैसा भी होगा, जैसा भी खबर आएगा, हम उ हर वीडियो की सुचना आप लोगों तक पहुचती रहे, तो चलिए मिलते हैं एक नए खबर के साथ, तक के लिए आप लोग देखते रहे और पढ़ते रहे,